हेलो दोस्तों, अगर आप भी pubg mobile में अपना रैंक पुश करना चाहते हो, ace तक जाना चाहते हो या फिर कॉन्करर तक जाना चाहते हो, वो भी सिर्फ तीन से चार दिनों में ना, तो यार इस वीडियो को पूरा एंड तक देखो। इस वीडियो में मैं आपको दस ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा जिससे आप इजीली इजीली कॉन्करर या फिर ace तक पहुंच जाओगे, वो भी सिर्फ तीन से चार दिनों में। बहुत ही कमाल के टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा और बिल्कुल ईजी है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ईजी है, सबसे आसान तरीका बताने वाला हूँ जो हर कोई कर सकता है। तो यार है ना कमाल की बात। तो इस बात पे यार पाँच हज़ार लाइक इस वीडियो को कर दो सबसे पहले। और आज के गिवे का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आपको सौ यूसी मिल जाएगा, ये डेली गिवे है, तो आप जल्दी से जाकर उसमें पार्टिसिपेट कर लो। तो वीडियो स्टार्ट करो उससे पहले अगर आपने अभी तक हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो यार वहाँ पे भी फॉलो कर लो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आपको फ्री में यूसी या फिर रॉयल पास चाहिए ना, तो गेट इलियट रॉयल पास और फ्री यूसी वाला एप्लीकेशन डाउनलोड करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। इसे डाउनलोड करके जब आप ऑन करोगे ना, तो यहाँ पे आपको विन रॉयल पास दिखाई देगा। सिंपली इसमें पार्टिसिपेट नाउ पे क्लिक कर देना है और अगर आप विनर आते हो तो भाई आपको फ्री में रॉयल पास मिल जाएगा। और दोस्तों इसमें अगर आप इनवाइट करते हो अपने दोस्तों को ना, तो इसमें आपको पर इनविटेशन के दो यूसी मिल जाते हैं। दस लोगों को इनवाइट कर दोगे तो बीस यूसी आपको ऐसे ही मिल जाएंगे। उसके बाद जो यूसी आप अपने वॉलेट में जमा करोगे इसे आप इजीली अपने pubg अकाउंट में विड्रॉ कर सकते हो। यहाँ पे रिडीम पे क्लिक करना है, उसके बाद जितने यूसी विड्रॉ करने हैं आप यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे आपको हर आधे घंटे में एक यूसी मिलता है, तो काफ़ी अच्छी एप्लीकेशन है, जल्दी से आप इसे डाउनलोड कर लो। इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। दोस्तों सबसे पहली टिप्स, जहां दोस्तों रैंक पुश करने के लिए सबसे पहली क्या जरूरी होती है वो है सर्वाइवल टाइम। क्या होता है ना, अगर हम लास्ट तक सर्वाइव कर जाते हैं, टॉप टेन टॉप थ्री तक आ जाते हैं, तो हमारा जो पॉइंट है ना कभी माइनस नहीं होगा, वो प्लस होगा, बहुत ज़्यादा प्लस होगा। तो इससे आप इजीली ace तक जा सकते हैं तीन से चार दिनों में। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, हमारा जो टिप्स है वो है सर्वाइवल टाइम। हमें सर्वाइवल टाइम को हर एक मैच में इंक्रीज करना है, लास्ट तक बचे रहना है। तो उसके लिए आपको पता है क्या करना होगा, आपको फेमस जगह पे नहीं लैंड करना होगा। लाइक आपको स्कूल में नहीं जाना है, पोचिंकी में नहीं जाना है, जॉर्जोपुल में नहीं जाना है, मिलिट्री बेस में नहीं जाना है, नो में नहीं जाना है। ऐसे जो हॉट ड्रॉप जगह है ना वहाँ पे आपको जाना ही नहीं है। अगर वहाँ पे आप जाओगे तो आपको ईजिली कोई भी किल कर देगा, फिर भाई आप रैंक पुश नहीं कर पाओगे। तो आपको ऐसी जगह पे लैंड करना है जहाँ पे स्क्वाड नहीं आती, जहाँ पे बंदे बहुत कम आते हैं, लाइक फार्म, क्वारी या फिर बहुत दूर दूर के जो जगह है मैप में, वहाँ पे आप जा सकते हो। वहाँ पे अगर आप लैंड करते हो तो वहाँ पे जो है आपको बॉट के अलावा कोई भी नहीं मिलेगा और ईजिली आप हर एक घरों में जा जाके लूट भी कर लोगे। तो सबसे पहले ये टिप्स है कि आप लैंड करो ऐसी जगह पे जहाँ पे कोई बंदे ना आए। फॉर्म में लैंड करो, मेरा टिप्स है फॉर्म सबसे बेस्ट है, वहीं पे हमेशा लैंड करो। दोस्तों सेकंड टिप्स, आपको हमेशा रैंक पुश करते टाइम ना चार से पाँच फर्स्ट एड किट और चार से पाँच पेन किलर, चार से पाँच आप एनर्जी ड्रिंक, ये सब रखो। ये सब इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि आपको कई बार ऐसा भी हो सकता है, ऐसी सिचुएशन आएगी कि आपको ब्लू जोन में थोड़ा टाइम तक रुकना पड़ेगा। तो ऐसे में ये सारी के सारे जो हीलिंग सामान है ना, ये आपके बहुत ज़्यादा काम आएंगे। तो मैंने जैसा बताया आपको चार से पाँच जो है हर एक चीज़ रखना है, जो भी हीलिंग की चीज़ें होती है ना, चार से पाँच आप अपने बैग में डाल लो। दोस्तों जो हमारे थर्ड टिप्स है ना, उसके लिए आपको हमेशा अपने पास एक कार रखनी है। कोई भी आप डासिया रख सकते हैं, यू ए जेड रख सकते हैं, बगी रख सकते हैं, आपको जो पसंद हो ना आप अपने पास एक कार रखिए। और आपको एक बात का ध्यान रखना है, कार में हमेशा टैंक फुल करके रखना है। जो गैस टैंक होता है उसे फुल करके रखना है। जब आप लूट करोगे तो वहाँ पे आपको गैस टैंक मिल जाते हैं, तो आपको उस गैस टैंक से आपको हमेशा जो कार है उसकी गैस टैंक फुल करके रखना है, क्योंकि आपको कभी भी भागने की ज़रूरत पड़ जाएगी या फिर कहीं पे भी मतलब जाना हुआ, पता चला पेट्रोल ख़त्म, तो फिर आपको प्रॉब्लम हो जाएगी ना। तो आपको हमेशा अपने जो कार है उसकी गैस को फुल रखना है। दोस्तों फोर टिप्स, जब आपका लूट कंप्लीट हो जाए, जब आपको लगे हाँ आप मेरे पास काफ़ी अच्छी लूट हो चुकी है, तो आपको पता है क्या करना है, सर्कल के पास चले जाना है। जहाँ दोस्तों सही सुना आपने, सर्कल जो सर्कल है ना उससे बाहर जिस साइड आपका जोन है, ब्लू जोन है, उस साइड आपको जाना है। वहाँ पे जाके आपको ब्लू जोन के साथ साथ चलना है। ब्लू जोन में मत जाओ, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप ब्लू जोन में जाओ, आपको ब्लू जोन के साथ साथ चलना है, क्योंकि ना ब्लू जोन के पास कोई भी बंदा नहीं आता, कोई भी टीम नहीं आती। तो आपको हमेशा ब्लू जोन के साथ चलना है। आपका जब लूट कंप्लीट हो जाए तो आप वहीं पे जाके वेट करो, कहीं पे कार खड़ी कर दो और वहाँ पे लेट जाओ, ये काम करो। इससे क्या होगा ना, आपको कोई देख नहीं पाएगा और ना ही कोई आपको जो है स्नाइपिंग से मार सकता है, ना कोई आपको देख ही नहीं पाएगा, तो मारने की तो बात ही मत करो। दोस्तों फिफ्थ टिप्स, आपको क्या करना है, कैंप करना है। काफ़ी बंदे क्या होते हैं इस घर से उस घर भागते रहते हैं, तो ऐसे में क्या होता है वो बंदों को जो एनिमी होती है उनके नज़र में आ जाते हैं। फिर क्या होता है ईजिली वो बंदे आके आपको मार के चले जाते हैं। तो आपको कैंप करना है। कैंप करने में भी आपको इधर उधर हिलना नहीं है, आपको अपना जो पैरों की साउंड होती है वो नहीं देना है एनिमी को, आपको एक जगह जो है बैठ के रखना है। वहाँ से सिर्फ आप इधर से उधर आई बॉल से देखो कि आपके ऊपर जो है रश तो नहीं हो रहा है, कोई बंदे तो नहीं आ रहे हैं, आप इस बात का ध्यान रखो। लेकिन आपको हिलना रुलना नहीं है, आपको कैंप करके रखना है। कैंपिंग बहुत ही ज़रूरी है और आपको जब वैसी जगह पे कैंप करो, आप कभी भी सर्कल में कैंप मत करो, आप सर्कल के बाहर ही कैंप करो। जहाँ दोस्तों जैसे ही आपके पास ब्लू जोन आए, आप वैसे ही आपके पास कार तो होगी ही, आपको कार लेके भाग जानी है। जैसे कि यहाँ पे आप खुद देख सकते हैं मैं कर रहा हूँ, सेम ऐसे ही आपको करना है, कैंपिंग करना है। दोस्तों सिक्स टिप्स, आपको थोड़ा थोड़ा टाइम तक ना ब्लू जोन में भी वेट करना है। या दोस्तों अब मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप पूरा हेल्थ ही गला दो ब्लू जोन में। आपको क्या करना है, जैसे ही आपके पास ब्लू जोन आ जाए आप 10 सेकंड 20 सेकंड तक ब्लू जोन में वेट करो, क्योंकि आपके पास कार है, आप इजीली जो है निकल सकते हो। 10-20 सेकंड में आप सर्कल में पहुँच जाओगे। जब धीरे धीरे सर्कल छोटा होता है ना, तो इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ ब्लू जोन में वेट करो, क्योंकि जब सर्कल ब्लू जोन आता है तो सारे बंदे जो है सर्कल में भागने की कोशिश करते हैं, तो पहले उन्हें चले जान दो, फिर आप लास्ट में एंड में इजीली जो है जाओ।
और आप जब जाओ ना तो भाई आपको ये नहीं कि सर्कल में जो दूसरा सर्कल कटा है वहाँ पे पहुँच जाऊँ, वहाँ पे आपको नहीं जाना है। जैसे ब्लू जोन खत्म होता है उसके पास ही कार रोको और वहीं पे प्रॉन हो जाओ, ये आपको करना है। इससे क्या होगा, कोई भी बंदा आपको नहीं देख पाएगा और आप इजीली जो है अपना सर्वाइवल टाइम बढ़ा पाओगे और इजीली जो है आप अपना मतलब कि जो पॉइंट है ना उसे इंक्रीज कर पाओगे। दोस्तों सेवन टिप्स, जब आपको लगे कि हाँ बहुत कम बंदे बचे हैं और अब मुझे कार लेके नहीं चलना है, क्योंकि कार लेके चलते हो तो आपको जो है ईजिली कोई भी फाइंड कर सकता है, कोई भी देख सकता है। तो आप जब आपको लगे कि हाँ अब ज़्यादा बंदे नहीं बचे हैं, जैसे कि आठ नौ दस बंदे बचे हैं, अब आपको लगता है कि हाँ अब मुझे कार की ज़रूरत नहीं है, अब मैं ईजिली जो है इस सर्कल से उस सर्कल जा सकता हूँ, तो आपको कार को जो है छोड़ देनी है, कार को नहीं लेके चलना है। नहीं तो भाई लास्ट तक, एकदम लास्ट तक आप सोचोगे कार को लेके चलूँगा तो भाई आपको कोई भी फाइंड कर लेगा, फिर आप इजीली मारे जाओगे। तो आपको ये गलती नहीं करनी है। आपको जब लगे कि हाँ बंदे कम बचे हैं, अब मैं इजीली जो है इधर से उधर जा सकता हूँ, तो आपको कार को नहीं लेना है, आप कार को छोड़ दो। दोस्तों एट टिप्स, आपको एनिमी को कंफ्यूज करना है। अगर कोई एनिमी आपको देख लेती है तो उसे कंफ्यूज करना है। कंफ्यूज करने के लिए आप तीन चार स्मोक इधर उधर कर दो, हर तरफ आप एक एक स्मोक कर दोगे ना तो बंदा कंफ्यूज हो जाएगा कि हाँ कहाँ गया ये। तो आपको हमेशा एनिमी को कंफ्यूज में रखना है। जब भी अगर कोई एनिमी आपको देख ले और वो आपके ऊपर फायर कर रहा है, स्नाइपिंग कर रहा है, तो थोड़ा सा भी अगर आप पिक कर दोगे, हेड दिखा दोगे तो आपको ईजिली मार देगा। तो आपको क्या करना है, अपने आसपास इधर उधर थोड़ा सा दूर भी आपको स्मोक फेंक देना है। फिर उसका जो माइंड होगा ना, जो एनिमी का माइंड होगा वो बढ़ जाएगा। वो सोचेगा कि इधर से भी शायद बंदा है, इधर से भी बंदा है, उसके टीममेट है। तो ऐसे में क्या होगा, वो सोच में पड़ जाएगा और आप इजीली इधर से उधर अपना लोकेशन चेंज कर लोगे। फिर वो जो एनिमी होगा वो आपका लोकेशन फाइंड नहीं कर पाएगा। दोस्तों नाइन टिप्स, स्टार्ट प्रॉनिंग। जी हाँ दोस्तों, आपको कब से प्रॉन होना है ये बात का ध्यान रखो। जब आप टॉप फाइव में आ जाओ, टॉप थ्री में आ जाओ या फिर टॉप टेन में आ जाओ, जब आपको लगे बहुत ही छोटा सर्कल हो चुका है, अब हमें प्रॉन होना पड़ेगा, तो आपको प्रॉन होना है। और कभी भी ये मिस्टेक मत करना कि आप ओपन में प्रॉन हो जाओ, हमेशा कवर में आपको प्रॉन होना है। लाइक कई बार जो है ट्री होती है तो ट्री के पास आप प्रॉन हो सकते हो, पत्थर होते हैं पत्थर के आप जो है पास आगे पीछे मतलब कि प्रॉन हो सकते हो, जो दीवार होती है घरों की उसके आसपास आप प्रॉन हो सकते हो। तो आपको ऐसी जगह पे प्रॉन होना है जहाँ पे आपके पास कवर हो, ताकि कोई बंदा आपको देख ले, आपके ऊपर फायर करे तो तुरंत आप जो है बच सको, कवर में जा सके हो। तो आपको ऐसी जगह पे प्रॉन हो जाना है। और दोस्तों अगर कोई आपको बंदा देख लेता है, मतलब कि आप किसी आदमी को देख लेते हो कि हाँ आप इसे मैं मार सकता हूँ, तो आप फायर मत करो। फायर करने से ज़्यादा बेटर रहेगा आप उसे नेड या फिर मौली से मार दो, तो ये भी काफ़ी अच्छा है। अगर आप फायर करोगे तो उसके टीममेट को आपका लोकेशन पता चल जाएगा। तो ट्राई करो कि उसे मौली से या फिर नेट से उड़ा दो। दोस्तों लास्ट टिप्स, जब आप टॉप टेन में या फिर टॉप फाइव में आ जाते हो तो आपको पता है आपका जो रैंक है ना वो कभी भी माइनस नहीं होगा, आपका पॉइंट माइनस नहीं होगा, वो प्लस होगा। तो आप ट्राई करो एक आध बंदे को मारने की। जहाँ दोस्तों एक आध बंदे को अगर मार दोगे तो आपकी जो किल रेटिंग होती है वो माइनस नहीं होगी, वो प्लस में हो जाएगी। तो या फिर अगर आप वैसे ही जब स्टार्टिंग में एकदम अलग ही उतरोगे तो वहाँ पे एक आध दो बॉट मिल जाते हैं। जैसे कि मुझे दो बॉट मिल गए थे तो उनको मैंने मार दिया था, तो इससे मेरी जो किल रेटिंग है वो भी प्लस में हो जाएगी। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको जब स्टार्टिंग में एकदम अलग उतरो तो वहाँ पे एक आध दो बॉट मिले ना तो उनको पहले ही मतलब कि मार दो, और लास्ट में जब आप बचो टॉप टेन में, टॉप थ्री में बचो, तो आपको जो है ट्राई करना है एक आध बंदे को मार दो। एक आध बंदों को और मार दोगे ना तो भाई आपकी रेटिंग और भी ज़्यादा हाई हो जाएगी। तो आपको ये सारी की सारी बातों को ध्यान रखना है। उसके बाद आप देखोगे यहाँ पे आप खुद देख सकते हैं मेरी जो रेटिंग है भाई प्लस हुई है। तो ऐसे ही दोस्तों अगर आप करते हो तो यार तीन से चार दिन में हंड्रेड एंड वन परसेंट आप एस तक पहुँच जाओगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो यार इस वीडियो को पाँच हज़ार लाइक कर देना और अपने पूरे टीम मेंबर के साथ इस वीडियो को शेयर करना। और अगर आप एक नए व्यूअर हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा दो। Thank you दोस्तों।